दिल्ली में सड़क दुर्घटना पर नियंत्रण लगाने के मकसद से लोगों को जागरूक करने के लिए दिल्ली ट्रैफिक पुलिस द्वारा रोड़ सेफ्टी पर एक वॉकथन का आयोजन किया गया। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस के स्पेशल सीपी ताज हसन ने हरी झंडी दिखाकर इसको रवाना किया। राजधानी दिल्ली के कानून व्यवस्था संभाल रही दिल्ली पुलिस लगातार लोगों की सुरक्षा के लिए सजग रहती है। दिल्ली में सड़क दुर्घटना पर नियंत्रण लगाने के लिए भी दिल्ली पुलिस लोगों को जागरूक करने के लिए जागरूकता अभियान चलाती रहती है। इसी के मद्देनजर शनिवार को दिल्ली ट्रैफिक पुलिस द्वारा रोड़ सेफ्टी पर एक वॉकथन का आयोजन किया गया। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस द्वारा इस सुरक्षित पैदल रैली को बाबा खड़क सिंह मार्ग से ट्रैफिक पुलिस के स्पेशल सीपी ताज हसन ने इसे हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस पैदल रैली में लगभग 200 व्यक्ति मौजूद रहे, जिनमें महिला ट्रैफिक पुलिसकर्मी भी शामिल रही। वॉकथन के दौरान सड़क सुरक्षा संदेशों के साथ तख्तियाँ और बैनर लेकर सड़क सुरक्षा के नारे लगाते हुए जनता को जागरूक करने का काम किया गया।
एक्चुअली रोड सेफ्टी अवेयरनेस के लिए हम लोगों ने ये Walkathon ऑर्गेनाइज़ किया था और हमारा पर्पस है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग रोड सेफ्टी के बारे में अवेयर हों। हम लोग बेसिकली जो आप देखेंगे कि कंटिन्यूस ड्राइव कर रहे हैं कि एक्सीडेंट कम हो और लास्ट ईयर 2019-20 में 30 साल में, पिछले 30 साल में सबसे कम एक्सीडेंट हुआ था। तो इसके लिए बेसिकली ट्रैफिक जो है रोड सेफ्टी के लिए कई स्टेप्स लेती है। इन्फोर्समेंट है, रोड इंजीनियरिंग है एंड अवेयरनेस कैंपेन।
इस वॉकथन का आयोजन पैदल यात्रियों की सुरक्षा के महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से किया गया। इस अवसर पर बोलते हुए ताज हसन ने लोगों से सड़क सुरक्षा पर एक सकारात्मक संदेश फैलाने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि पिछले साल 2020 में पिछले 20 वर्षों के दुर्घटनाओं में भारी कमी आई है, जो वास्तव में उत्साहजनक है। उन्होंने इस उपलब्धि को हासिल करने में यातायात पुलिस की कर्मियों की ओर से किए जा रहे प्रयासों की भी जमकर सराहना की।
काफ़ी एक्चुअली इसका इम्पैक्ट पड़ता है और डिस्पाइट नंबर ऑफ व्हीकल्स इतनी सारी बढ़ रही हैं या पॉपुलेशन बढ़ रहा है, एक्सीडेंट आप देखेंगे कि काफ़ी अंडर ड्राइविंग में अपनी सुरक्षा का भी ध्यान रखना है और दूसरों की सुरक्षा का भी ध्यान रखना है। जब इस तरह से ड्राइव करेंगे तो सेफ्टी की ड्राइविंग होगी।
गौरतलब है कि हर वर्ष सड़क सुरक्षा को लेकर दिल्ली पुलिस द्वारा जागरूकता अभियान चलाया जाता है। इसी कड़ी में इस वर्ष भी 18 जनवरी से आगामी 17 फरवरी तक दिल्ली ट्रैफिक पुलिस द्वारा सड़क सुरक्षा के मद्देनजर लोगों को जागरूक करने के मकसद से इस अभियान का आयोजन किया जा रहा है, ताकि सड़क दुर्घटना पर लगाम लगाई जा सके। दिल्ली से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.